नमस्कार दोस्तों, इसराइल की ईरान को धमकी, बेरूत और गाजा जैसा करेंगे हाल। ईरानी कमांडर बोला, हमारी पूरी तैयारी है, आ जाओ। IRGC navy commander rear admiral Ali Raza ने कहा है कि जो आग से खेल रहे हैं उन्हें इससे निपटना होगा। इसराइल की Lebanon और गाजा में जारी बमबारी के बीच इजरायली रक्षा मंत्री ने ईरान को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। रक्षा मंत्री योआव गैलेंट ने ईरान को चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर इजराइल को इस्लामिक रिपब्लिक नुकसान पहुंचाना चाहता है तो तो उसका हाल भी गाजा या बेरूत जैसा हो सकता है। गैलेंट के बयान के अलावा ईरान की इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड आईआरजीसी नौसेना के कमांडर का एक बयान भी सामने आया है कि जिसमें उन्होंने कहा है कि हम किसी भी तरह की स्थिति के लिए तैयार हैं। ईरान के हालिया मिसाइल हमलों को लेकर इजराइल के रक्षा मंत्री ने रविवार को कहा है कि ईरान ने इजरायली वायुसेना के दो अड्डों को निशाना बनाया है, लेकिन ईरानी हमारे एयरफोर्स के किसी भी साजो सामान या विमान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। इसके बाद इजरायली रक्षा मंत्री ने कहा है कि जो भी हमें नुकसान पहुंचाकर हमें रोकने की सोच रहा है, उसे देखना चाहिए कि हमने बेरूत और गाजा में क्या कुछ हासिल कर लिया है। हाल ही में इजराइल की ओर से ईरान ने दूसरी बार मिसाइल दागी थी, जिसे उसने जवाबी कार्रवाई बताया था। इसके बाद से इस क्षेत्र में तनाव बढ़ने और युद्ध भड़कने की आशंकाएं लगाई जा रही हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में हुए सत्रों में अमेरिका और ब्रिटेन समेत पश्चिमी देश इजराइल के अधिकार की वकालत कर चुके हैं। साथ ही वो संघर्ष रोकने के लिए तुरंत संघर्ष विराम की भी अपील कर रहे हैं। इजराइल के प्रधानमंत्री ने हाल ही में ईरान के रॉकेट दागने को इतिहास में बैलिस्टिक मिसाइलों का सबसे बड़ा हमला बताया था। उन्होंने कहा था कि ईरान को इस कार्रवाई के लिए कीमत चुकानी होगी। ईरान ने कहा है कि इजराइल पर उसका सीधा हमला तेहरान में हमास के राजनीतिक कार्यालय के प्रमुख इस्माइल हानिया, बेरूत में हिजबुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल हसन nasrallah और कुद्स फोर्स के senior commander brigadier general Abbas की मौत की जवाबी कार्रवाई है। फारस की खाड़ी की सुरक्षा जिम्मेदारी आईआरजीसी नौसेना के पास है। ईरान के Islamic Revolutionary Guard Corps navy के कमांडर ने कहा है कि आग से खेलने वाले नेतन्याहू के लिए हमने अलग अलग योजनाएं तैयार की हैं। IRGC navy commander rear admiral Ali Raza ने ईरान के करीबी भाषा के न्यूज चैनल अल अलाम सेदाव सीमा से बातचीत की है। इस बातचीत के दौरान उन्होंने दुश्मनों को चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर वो इस क्षेत्र में आग से खेलना चाहते हैं तो उन्हें इससे निपटना होगा। अली रजा ने कहा कि अगर हमारे राष्ट्रीय और इस्लामी हितों पर प्रभाव नहीं पड़ता है तो हम इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देंगे।
अस्सी के दशक से फारस की खाड़ी की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी आईआरजीसी नौसेना के पास है। आईआरजीसी नौसेना के कमांडर ने ज़ोर देते हुए कहा है कि उन्हीं, उनकी सेना किसी भी तरह की स्थिति के लिए तैयार है। उन्होंने कहा है कि नेतन्याहू आग से खेल रहे हैं और इसे भड़का रहे हैं और हमने इसके लिए अलग योजनाओं की तैयारी कर रखी है। ईरान के तेल मंत्री मोहसिन पाक निजाद ने कहा है, खारग आइलैंड में देश के तेल से जुड़े केंद्रों का दौरा किया है। इसके साथ ही उन्होंने आईआरजीसी नौसेना के फोर्थ रीजन कमांडर से मुलाकात भी की है। इस बैठक के दौरान तेल मंत्री ने मोहम्मद हुसैन बरगाह की तारीफ़ करते हुए कहा है कि उन्होंने सुरक्षा बरकरार रखी है। पाक निजात के खारग आइलैंड के दौरे को इसराइल के ईरान के तेल केंद्रों पर संभावित हमलों की आशंकाओं से जोड़कर देखा जा रहा है। आईआरजीसी नौसेना के फोर्थ रीजन को देश की महत्वपूर्ण जगहों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार माना जाता है। इनमें दक्षिण फारस के तेल प्लेटफॉर्म और दूसरे केंद्र शामिल हैं। खारगर आइलैंड ईरान का मुख्य तेल निर्यात टर्मिनल है। आठ साल तक चली ईरान इराक जंग के दौरान इराकी वायुसेना ने इसे कई बार निशाना बनाया था। इजराइल ने यूएन महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के अपने देश में घुसने पर प्रतिबंध लगाई है। खारगर पर बम गिराना बड़ा जटिल है क्योंकि इजरायली वायुसेना के विमानों को अरब देशों के हवाई क्षेत्र को पार करना होगा और इसके लिए तेल भी भरने की ज़रूरत होगी। फ्रैंक गार्डनर के मुताबिक अगर ऐसा होता है तो तेल के दाम तेज़ी से बढ़ेंगे और ईरान भी मजबूती से पलटवार करेगा। अमेरिका ने भी इजराइल को सलाह दी है कि वो सावधानी बरते। आईआरजीसी के डिप्टी कमिश्नर अली फदावी ने तीन दिन पहले ही चेतावनी दी है कि अगर इजराइल गलती करता है तो हम सभी ऊर्जा स्रोतों, प्लांटों और सभी तेल रिफाइनरी और गैस के कुओं को निशाना बनाएँगे। उन्होंने कहा है कि ईरान एक बड़ा और फैला हुआ देश है और इसके कई आर्थिक केंद्र हैं, जबकि इजराइल के पास तीन पावर प्लांट और कई रिफाइनरी हैं। हम इन सभी को एक झटके में निशाना बना सकते हैं। फदावी उन लोगों में शामिल है जो इस समय वार रूम में बैठे थे जब बीते हफ़्ते ईरान ने इजराइल पर हमला किया था। तो ये थी आज तक की इजराइल और ईरान की वार अपडेट। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank for listening and like से सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो।